आज के दिन mumbai indians की टीम अपना मुकाबला के के आर की टीम के साथ में खेलने वाले और इस मुकाबले से पहले या फिर कल इस मैच से पहले एम आई की टीम की ओर से तीन बड़ी खबरें या फिर कल तीन बहुत बड़े अपडेट बाहर निकल कर आए हैं। तो तीनों ही बड़ी खबरें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ जो कि एम आई की टीम की ओर से निकल कर आई है। तो ओवरऑल ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और आप भी mumbai indians की टीम के बड़े फैन तो हमारे इस वीडियो का भी लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आप क्रिकेट और खासकर ipl से जुड़े हमारी कोई वीडियो मिस ना कर पाए। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चलिए बात कर लेते हैं पहले बड़े अपडेट की जो कि mumbai indians की टीम की ओर से निकल कर आए हैं। बड़ा अपडेट है एम आई की टीम के युवा खिलाड़ी संजय यादव की तरफ से निकल कर आया। दरअसल एम आई की टीम ने संजय यादव को एज ऑलराउंडर अपनी टीम में शामिल किया था और संजय यादव जो एम आई की टीम का भी प्रैक्टिस मैच शुरू उसमें काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं और इनके परफॉर्मेंस को देखते हुए एम आई की टीम इन्हें अपनी टीम की प्लेइंग इलेवन में हमें जगह देते हुए नजर आ सकती है। जहाँ हमें इस युवा खिलाड़ी की एंट्री होते हुए एम आई की टीम की प्लेइंग इलेवन में अब नजर आ सकती है। तो ये काफ़ी बड़ा अपडेट है एम आई की टीम की ओर से निकल कर आया है एम आई की टीम के युवा खिलाड़ी संजय यादव की तरफ से। वैसे आपको क्या लगता है एम आई की टीम को संजय यादव जैसे टैलेंटेड खिलाड़ी को अपनी टीम में जगह देनी चाहिए या फिर नहीं, या फिर कल अपनी टीम की प्लेइंग इलेवन में मौका देना चाहिए या फिर नहीं? तो आप अपने राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताना। चलिए बात कर लेते हैं दूसरे बड़े अपडेट की। यह बड़ा अपडेट है एम आई की टीम के खिलाड़ी कैरन पोलार्ड की तरफ से निकल कर आया। दरअसल एम आई की टीम ने कैरन पोलार्ड को ipl दो हज़ार बाईस के मेगा ऑक्शन से पहले रिटेन किया था और कैरन पोलार्ड काफी खराब प्रदर्शन है एम आई की टीम के लिए ipl दो हज़ार बाईस के सीजन में कर रहे हैं और इससे काफी दिक्कतों का सामना एम आई की टीम को करना पड़ रहा है। और ऐसा हो सकता है कि कैरन पोलार्ड हमें जो के के आर की टीम के साथ में मैच होने वाला है एम आई की टीम का, उसमें ना ही खेलते हुए नजर आया एम आई की टीम की प्लेइंग इलेवन में। और हो सकता है कैरन पोलार्ड की जगह में डेविड ब्रेविस एम आई की टीम की प्लेइंग इलेवन में नजर आए, लेकिन चांसेस बहुत कम है कि कैरन पोलार्ड हमें इस मुकाबले में रेस्ट करते हुए नजर आए। मैं आपको पहले ही बोल देता हूँ कि चांसेस बहुत कम है कि हमें डेविड ब्रेविस कैरन पोलार्ड की जगह खेलते हुए नजर आए, लेकिन ऐसा अपडेट निकल कर आ रहा है। ऐसा हो सकता है कि हमें कैरन पोलार्ड एम आई की टीम का मुकाबला नहीं खेलते हुए नजर आए। जो एम आई की टीम का मैच होने वाला है आज के के आर की टीम के साथ में, उसमें हो सकता है कि कैरन पोलार्ड की जगह में डेविड ब्रेविस खेलते हुए नजर आए। वैसे आपको क्या लगता है एम आई की टीम को कैरन पोलार्ड को अपनी टीम की प्लेइंग इलेवन से ड्रॉप करना चाहिए या फिर नहीं? तो आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए बात कर लेते हैं तीसरे बड़े अपडेट की। ये बड़ा अपडेट डैनियल सैम्स की तरफ से निकल कर आया। दरअसल एम आई की टीम का जो पिछला मुकाबला हुआ गुजरात की टीम के साथ में, उसमें डैनियल सैम्स ने काफी अच्छा प्रदर्शन mumbai indians की टीम के लिए किया और इनके परफॉर्मेंस को देखते हुए हमें एम आई की टीम ipl दो हज़ार तेईस के सीजन के लिए अब डैनियल सैम्स को रिटर्न करते हुए नजर आ सकती है। और एक बार फिर से हमें ipl दो हज़ार तेईस के सीजन में डैनियल सैम्स mumbai indians की टीम की ओर से खेलते हुए नजर आने वाले हैं। और काफी सारे क्रिकेट एक्सपर्ट का मानना है कि mumbai indians की टीम को डैनियल सैम्स को ipl दो हज़ार तेईस के मिनी ऑक्शन से पहले अपनी टीम में रिटर्न कर लेना चाहिए। वैसे आप कितनी सहमति रखते हो mumbai indians की टीम के इस फैसले से और क्रिकेट एक्सपर्ट से? वैसे आपको क्या लगता है एम आई की टीम को रिटर्न करना चाहिए या फिर नहीं डैनियल सैम्स को? तो आप अपने राय कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर जरूर बताना। तो बस ये वीडियो यहीं तक थी और अगर ये वीडियो पसंद आओ तो वीडियो करें लाइक और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब।